दूस्तों आज हमारे पास है Hero की सब्सेज़ादा प्वसंद की जाने वाली बाली KYT Hero HF Deluxe देख सकते हैं अप, यह सब्सेज़ादा बिकने वाली भाले के दूसरे नमबर यहां पर सब्सेज़ादा दूसरे नमबर में बिकने वाली कि Hero HF Deluxe है और ये इसका आप जो कलर देख रहे हैं ये इसका टेक्नो ब्लू कलर है तो अभी हम इसके बारे में ही बात करने वाले हैं और ये ब्लू जो इसका कलर है काफी खुबसूरत लगता है इस बाइक में तो बात करेंगे हम इस बाइक के बारे में तो वीडियो में आप पहली बार लाइक करें दोस्तों तो बात करीकिंब अब देख सकते हैं तो जो क्लर है तुझ है और देखने में काफी अच्छा लगता है क्लर यह तो बात करते हैं तो अब मिलता है यहां पर इसका जो लोगो है आप देखेंगे लोगो यह आपको 3D में मिल जाता है ग्राफिक्स आपको मिल जाते हैं सिल्वर ब्लू कलर के साथ में यहां पर इसके जो इंडिकेटर हैं यह आपको नॉन आई भीज के आपको मिल जाते हैं, सिल्वर कलर के साथ में, यहां पर आपको 130 mm की ड्रम ब्रेक देखने को मिल जाती हैं, और यहां पर आप देख सकते हैं, आई बीएस टेकनोलोजी का प्रयोग किया गया है, मीटर की वायर मिल जाती हैं, साथ में आप देखेंगे यहां पर तो जो टायर है यह टायर आपको मिल जाते है दो पच्छतर अठारा के और यह टायर है C8 के इसमें आपको नॉन ट्यूबलेस टायर मिलते हैं इसमें आपको ट्यूबलेस टायर नहीं मिलते हैं रिफ्लेक्टर आपको मिली जाते हैं तो फ्रंट में भाई कुछ इस पकार तो यहां पर आप देख सकते हैं, जो इसकी स्विचे से काफी बढ़िया मिलती हैं, क्रिप भी बढ़िया मिल जाते हैं, लीवर भी आपको काफी ठीक ठाइग मिल जाते हैं, यहां पर आपको पासिंग लाइट मिल जाती हैं, हाई बियूम, लो बियूम के साथ में, इसे में के सकते हैं यहाँ से आप देखेंगे जो इसके यहां रिकेटर निचे अई की स्विच्छा बेखने को मिलती है साथ में आप देख सकते हैं इसके यहां पर आपको i3s off on के लिए और नीचे self start के switch देखने को मिल जाती है यहां पर आपको single piece इसका handlebar देखने को मिल जाता है यहां पर clip में आपको hero की branding देखने को मिल जाती है जो metal part है और यहां पर आप देखेंगे इसका जो speedometer है आपको fully analog मिल जाता है यहां से आपको टैकोमीटर, साइड इस्टेंड, कटाउफ सेंसर भी है, आई 3S मिल जाता है, फ्यूल गेज, हीरो की ब्रेंडिंग, नूटरल, इंजन चेक और हाई वीम की इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं, फ्यूल लोगो, जो इस्टीकर फॉर्म में है, और ब्रेंडिंग, नीचे आप देख सकते हैं, ग्राफिक्स मिल जाते हैं, बात करते हैं, इसके साइड पैनल के तो आप यहां पर देखेगे, एचे डिलक्स की ब्रेंडिंग मिल जाती है, रेंगनिंग काफी बढ़िया और काफी अच्छे लुक्स में दिखाई देती है, यहां से आप देखेंगे, नीचे आपको आइट्रेस की ब्रेंडिंग भी मिल जाते है, और यहां पर आपको देखने को मिल जाता है, इसका रियर ग्रेवरेल, साथ में आप देखेंगे, यहां पर आपको साडी गार्ड और नीचे फीमल फिट्रेस्ट देखने को मिल जाता है, और इसका जो चेन कवर है आपको फाइबर में देखने को मिल जाता है, बात कर लेते हैं इसके हम रियर सस्पेंशन की, तो इसमें आपको टू-स्टेब देखने को मिल याता है बात कर लेते हैं इस बाइक की इंजन की तो इसमें आपको 97.2 cc का एयर पूल फोर स्ट्रोक सिंगल सिलिंडर ओएच्टी प्रोग्राम्ड एफाई बीच्छ इंजन देखने को मिलता है जिसमें मैक्स पावर मिल याती है साथ दसमलो 91 बीच्पी की 8000 पर इसका मैक्स टॉर्प मिल जाता है आठ दसमलो 0.59 6000 पर बात करेंगे इसके फ्यूल टैंक की तो इसमें आपको 9.6 लिटर का फ्यूल टैंक के एपीसिटी देखने को मिल जाता है और साइड प्रोफाइल कुछ इसका देखने को मिल जाता है ग्रैब्रेल इसका सिल्वर कलर के साथ में देखने को मिल जाता है तो आपको कुछ ऐसा टैल सेक्षन देखने को मिल जाता है यहां पर आपको रियर में इसका जो टेल सेक्षन है यह मिल जाता है आपको हाईलोजन बल्ब के साथ में टैन इंडिकेटर भी आपको हाईलोजन तोइसं पुछ कि मॉफलर एक चलर क्रों थार इस साद come उल जुरत के साथ में और इसमें आपको 103 mm की यहाँ पर भे आप देखोंगा इसके लीवर मिल जाते हैं इसमें आपकों ब्रेक लिवर में भी आपको काफ़ी शेप्टी प्रोइच करता है pero ismae आज आए पिएस आपकोरियर 9S लाजी मिलते हैं और यहां से आप देख सकते हैं लुक कुछ इस परकार देखने को मिल जाता है इसमें और भी कलर आपको देखने को मिलेगें कई सारे कलर इसमें देखने को मिल जाते हैं और इसका जो ऑन रोड प्राइस होने वाला है इसके वारे में भी हम बात करेंगे तो बात कर लेते हैं इसके अन्रोड प्राइस की तो इसका जो टॉप मॉडल का I3S के साथ में इसका प्राइस है यह आपको 82,000 में मिल जाएगी और इसका जो नॉन आई 3S के साथ में यह आपको 89,750 में और इसका जो किक वेरियंट है यह आपको मिल जाएगी 72,250 में और बात करते हैं इसके सीट हाइड की तो इसमें आपको सीट हाइड मिल जाती है 805 में हम ग्राउंड के लिए रहे हैं इसका जो मिल जाता है यह आपको मिल जाता है 150 एमक के साथ में और इसके कार्बुएट की बात कर लेते हैं तो इसका जो कार्बुएट है यह 112 किलोग्राम मिल जाता है तो काफी अच्छी फीचर के साथ में और कम कीमत में आपको काफी बढ़ी है और हीरो की स्टाइलिस्ट बाइक मिल जाते हैं जिसकी वैलू और रिसल वैलू दोनों ही काफी जवर्जस्ट होती हैं तो यह बाइक आपको वैसी लगी कमेंट करके जरूर बता है फुल वीडियो वाच करने के लिए आपका धन्यमाद मिलते हैं किसी नए वीडियो में थैंक फार वाच